रितिक रोशन के फिल्म क्रिश के पूरे हुए 15 साल इस खास मौके पर रितिक ने शेयर किया स्पेशल पोस्ट वेल साथ ही अपने फैंस को दी बड़ी हिंट क्या है पूरी खबर आएए जानते है बॉलिवड एक्टर रितिक रोशन ने सूपर हीरो मन कर सभी का दिल जीता है उनके क्रिश सीरीज फैंस को बहुत पसंद आई है वेल अब क्रिश के 15 साल पूरे होने पर रितिक रोशन ने अपने फैंस को खास तौफा दिया है वेल लंबए समय से रितिक रोशन की फिल्म क्रिश फोर का फैंस को बेसबरी से इंतजार है वो एक्टर से अक्सर इस बारे में पूछते थे अब रितिक ने फैंस की ये इच्छा लगता है जैसे पूरी कर दी है और क्रिश फोर की अनाउंस्मेंट कर दी है जीहां रितिक रोशन ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर करके इस बारे में जानकारी दी है वीडियो में रितिक रोशन ने क्रिश के नए मास्क की जलक दिखाई है साथ ही लास्ट में ये बताया है कि क्रिश को 15 साल पूरे हो गए है रितिक ने पोस्ट शेयर करते हुए लिखा अतीद खतम हो गया है देखते हैं भविश्य में क्या आता है क्रिश फोर रितिक रोशन के इस पोस्ट पर कई बॉलिविट सिलेब्स ने कॉमेंट करके रितिक को बढ़ाई दी है टाइगर श्रॉफ ने भी फायर इमोजी पोस्ट किया है वही एक फैन ने लिखा इस फिल्म का बेस सबरी से इंतजार कर रहे हैं डाले उन कॉमेंट्स पर एक नज़र आपको बता दे सीरीज की पहले फिल्म कोई मिल गया थी जिसे राकेश रोशन ने डिरेक्ट किया था फिल्मेकर राकेश रोशन ने साल 2018 में कृश फॉर की अनाउंसमेंट की थी उन्होंने कहा था कि क्रिसमस 2020 पर ये फिल्म रिलीज होगी मगर ऐसा हो नहीं पाया रितिक रोशन ने एक इंटर्व्यू में बताया था कि वो क्रिश फॉर की शूटिंग फिल्म वार के रिलीज के बात करेंगे वार साल 2019 में रिलीज हुई थी रितिक ने कहा था कि वार के बात मैं अपने पिता के साथ बैठने वाला हूँ और क्रिश फॉर पर काम करना शुरू करेंगे हमने इसे थोड़ा साइड कर दिया था क्योंकि वो रिकवर कर रहे हैं वाक फ्रेंट की बात करें तो रितिक रोशन जल्दी दिपिका पडुकोन के साथ फिल्म फाइटर में नजर आएंगे वो इस फिल्म के अनाउंस्मेंट पहले ही कर चुके है इल्हाल आप हमें बताए कि आप क्रिश फॉर के लिए कितने एक्साइटेड है पोस्ट करी अपने कॉमेंट्स अलसो दो लाइक, फोलो और शब्सक्राइब टो बोल्यवडनाव फेस्बक, इंस्टग्रम और यूटूब